मित्रों, कौवा मात्र एक ऐसा पक्षी है जिसको भूत, प्रेत, पिशाच, दानव, दैत्य, चुड़ैले सारी चीजें स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं। अगर कौवा आपके घर पर आता है तो वो आपको कुछ संकेत देना चाहता है, कुछ आपको बताना चाहता है। वो संकेत शुभ भी हो सकते हैं, अशुभ भी हो सकते हैं। तो इस छोटे से वीडियो के माध्यम से हम जानने की कोशिश करेंगे कि कौवा हमें क्या संकेत देता है। अगर कौवा आपके घर पर आता है और आपकी छत पर आवाज़ें निकालता है, आपकी छत पर बैठकर काँव काँव करता है, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत। उस दिन अगर आप कहीं यात्रा पर जा रहे हैं तो हनुमान जी का पाठ करके यात्रा पर जाएं। अगर आप बाहर निकल रहे हैं घर से तो गाड़ी वगैरह ध्यान से चलाएं, अपनी सुरक्षा का ध्यान रखें और भगवान का स्मरण मन में करते रहें। नंबर दो, अगर कौवा आपके घर के अंदर घोंसला बना लेता है, आपकी बालकनी में घोंसला बना लेता है, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ है। जब तक कौवा आपके घर पर रहेगा कोई भी भूत प्रेत पिशाच दानव आपके घर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाएगा, कोई भी अनहोनी आपके घर के अंदर नहीं होगी। नंबर तीन, अगर कौवा कहीं से मांस का टुकड़ा लाकर आपके छत पर, आपके घर पर, आपके बालकनी में छोड़ जाता है तो ये आपके लिए अशुभ संकेत है, क्योंकि वो किसी का दुख दर्द लाकर आपके घर पर छोड़ गए हैं, तो आपके साथ कुछ अनहोनी हो सकती है। इसलिए हनुमान जी महाराज के सुंदरकांड पाठ करें। नंबर तीन, चार, अगर मैं बात करता हूँ कोई भी कौवा आपके घर पर कोई धातु छोड़ जाता है, कहीं उठाकर, जैसे कि पीतल, तांबा, कोई भी किसी भी प्रकार की धातु का कोई औजार लाकर आपकी छत पर, आपके घर पर, आपकी बालकनी में छोड़ जाता है, तो समझ लेना माता लक्ष्मी का आगमन आपके घर हुआ है। आपके घर में धन वैभव की कमी नहीं होगी। जिस कार्य को भी आप करेंगे उसमें सफल हो जाएंगे।